आठवीं बोर्ड परीक्षा 2023 जो आपके 4 अप्रैल को पेपर होने वाला है, उसके लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वीडियो को शुरू से अंत तक देखना, आपको बहुत सारा फायदा मिलेगा। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके है, विज्ञान का ये पेपर आपके सामने 4 अप्रैल के लिए जो आपके पेपर आएगा उसके लिए। तो पहला प्रश्न ये कि प्लास्टिक जो गर्म करने पर आसानी से विकृत हो जाती है और सरलतापूर्वक मुड़ जाती है, वह कौन सी प्लास्टिक कहलाती है? तो उसको थर्मोप्लास्टिक कहा जाता है। इसका जो आंसर आपके थर्मोप्लास्टिक। लेकिन कुछ प्लास्टिक ऐसी होती है जो गर्म करने पर विकृत नहीं होती है, आसानी से नहीं मुड़ती है, उसको हम थर्मोसेटिंग प्लास्टिक के रूप में जानते हैं। तो ये बेकेलाइट जो दे रखा है आपके थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का ही उदाहरण है। इसके अलावा एक्वेरियम मेलामाइन, ये भी आपके थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का ही उदाहरण होता है। नायलॉन जो होता है वो आपके प्रथम है जो कृत्रिम रेशे के रूप में इसको जाना जाता है, और ये आपका जो रेयान है वो कृत्रिम रेशम के रूप में इसको जाना जाता है। दूसरा प्रश्न है कि मृत पेड़ पौधों को धीमे प्रक्रम के द्वारा कोयले में बदलने की जो प्रक्रिया है उसको क्या कहा जाता है? तो उसको कार्बनीकरण कहा जाता है। मोमबत्ती के आंशिक दहन के मध्य भाग का रंग कैसा होता है? तो पीला रंग होता है, मध्य में पीला रंग होता है। सत्य असत्य बताना है, निम्नलिखित में से सत्य असत्य को चिन्हित कीजिए। पहला प्रश्न ये है आपके इसमें कि वह अलैंगिक जनन जिसमें जीव विभाजित होकर दो संतति उत्पन्न करता है मुकुलन कहलाता है। उसको मुकुलन नहीं कहते, उसको विखंडन कहा जाता है, जो कि अमीबा में होता है। जबकि ये जो कह रहे हैं मुकुलन वो यीस्ट और हाइड्रा में होता है। तो ये आपके इसका आंसर असत्य हो जाएगा, ये आपके फॉल्स है। पांचवा है, यौवनारंभ में वर्षण द्वारा स्रावित नर हार्मोन का नाम थायरोक्सिन है। गलत है, ये थायरोक्सिन हार्मोन नहीं होता है, वो जो हार्मोन होता है उसको टेस्टोस्टेरोन हार्मोन कहा जाता है। तो नर के द्वारा जो हार्मोन स्रावित होता है उसको टेस्टोस्टेरोन कहा जाता है, तो इसका मतलब ये भी फॉल्स है। जबकि थायरोक्सिन जो हार्मोन है वो थायराइड ग्रंथि के द्वारा स्रावित होता है, ये थायराइड ग्रंथि के द्वारा स्रावित होता है, और इसकी कमी से जो गलगंड या गेंगा रोग होता है, जिससे व्यक्ति का गला है जो सूज जाता है, फूल जाता है, तो वो आयोडीन की कमी हो जाती है, तो थायरोक्सिन हार्मोन है जो कम स्रावित होता है। अगला प्रश्न है, अच्छा ये तो नर वर्षण के द्वारा जो स्रावित हार्मोन का नाम मुझे गलत दे रखा है, जो कि सही आंसर है इसका टेस्टोस्टेरोन है। इसी प्रकार से आपको मादा के जो हार्मोन है उनको भी आपको अच्छी प्रकार से याद कर लेना है। पृथ्वी में यकायक कंपन या झटका उत्पन्न होना भूकंप कहलाता है, और भूकंप को किसकी सहायता से मापते हैं? रिक्टर स्केल या सिस्मोग्राफ की सहायता से मापा जाता है। तो ये आपको सत्य है इसमें, ठीक है। भूकंप जो मापा जाता है वो रिक्टर स्केल पर मापा जाता है। प्रश्न आ सकता है ये, भूकंप किस स्केल पर मापा जाता है? तो रिक्टर स्केल पर मापा जाता है। अगला प्रश्न है, सोने और चांदी को पिघलाने के लिए स्वर्णकार ज्वाला के किस क्षेत्र का उपयोग करता है और क्यों? ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपके आ सकता है, ये याद कर लेना इसको। तो स्वर्णकार जो होता है यानी सुनार जो होता है वो ज्वाला के सबसे ऊपरी भाग को जो अदीप्त होता है और नीले रंग का जो उपयोग करता है, क्योंकि ज्वाला का जो बाह्य भाग होता है वो पूर्ण दहन में सबसे अधिक उष्मा वाला होता है। सबसे बाहर जो होता है उसमें उष्मा ज़्यादा लग मिलती है, तो सोने का जो यानी कि सोने चांदी का जो गलनांक होता है वो बहुत अधिक होता है। इसके कारण उनको पिघलाने के लिए आ, किसका उपयोग किया जाता है? बाहरी क्षेत्र का प्रयोग किया जाता है, तो जहाँ पर जो पूर्ण दहन सबसे अधिक उष्मा वाला होता है।
तो उष्मा का अधिक आवश्यकता होती है तो हम बाहर का वाले क्षेत्र का उपयोग करेंगे। इसके अलावा आपसे पूछ सकते हैं कि उत्कृष्ट धातु कौन कौन सी है। तो उत्कृष्ट धातु में आपको नाम याद कर लेना, एक तो सोना है, सोना, चांदी और प्लेटिनम, ये सभी आपकी उत्कृष्ट धातु के रूप में जानी जाती है। प्लेटिनम, ये सभी आपकी उत्कृष्ट धातुएं हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपकी कि मनुष्य में निषेचन के प्रक्रम को समझाइए। तो मनुष्य में निषेचन की प्रक्रिया को आपको समझाना है। निषेचन क्या होता है? वर्षण के द्वारा जो नर युग्मक उत्पन्न होता है जिसमें शुक्राणु कहलाते हैं, और ये शुक्राणु जब फेलोपियन ट्यूब में से होते हुए अंडाणु के संपर्क में आते हैं तो एक अंडाणु शुक्राणु के साथ में जो संलयित हो जाता है और शुक्राणु और अंडाणु का यह संलयन जो है वो निषेचन कहलाता है। निषेचन के समय शुक्राणु और अंडाणु संलयित होकर एक एक हो जाते हैं और परिणाम स्वरूप युग्मनज का निर्माण होता है। तो आपको ये थोड़ा सा इस प्रक्रिया को थोड़ा सा समझ लेना है कि निषेचन की जो परिभाषा वो आपको याद कर लेनी है। अंडाणु और शुक्राणु का जो संलयन होता है उसको निषेचन के रूप में जाना जाता है। अगला प्रश्न आपके नौवां प्रश्न है, यौवनारंभ के समय जननांगों में किस प्रकार का विकास होता है वो आपको समझाना है। यौवनारंभ का मतलब होता है किशोरावस्था। किशोरावस्था का जो समय होता है, किशोरावस्था उसका जो समय होता है वो आपके तेरह से अठारह वर्ष होता है। तो तेरह से अठारह वर्ष का जो समय है इसमें लड़के और लड़कियों में क्या परिवर्तन आपको दिखाई देता है उससे संबंधित आपको वर्णन करना है। तो देखो, यौवनारंभ यानी कि किशोरावस्था के समय नर जननांग जैसे कि वृषण और शिश्न पूर्णतः विकसित हो जाते हैं और वृषण से शुक्राणु का उत्पादन प्रारंभ हो जाता है। लड़कियों में अंडाशय के आकार में वृद्धि हो जाती है और अंडाशय से अंडाणु का निर्मोचन शुरू हो जाता है। अगला क्वेश्चन पांचवा, उस पैमाने का नाम लिखिए जो भूकंप के विनाश की ऊर्जा को मापता है और इस पैमाने पर किसी भूकंप की माप तीन है। क्या इसे इसे भूकंप लिपि या फिर सिस्मोग्राफी में रिकॉर्ड किया जा सकेगा? क्या इससे अधिक हानि होगी? ये आपको समझाना है। तो भूकंप की जो विनाशी ऊर्जा है उसको मापने वाला जो पैमाना होता है उसको रिक्टर पैमाना कहा जाता है और तीन रिक्टर पैमाने जो तीव्रता वाला भूकंप है उसको सिस्मोग्राफी द्वारा रिकॉर्ड किया जा सकता है और तीन रिक्टर वाले भूकंप को महसूस भी किया जा सकता है। यह अत्यंत दुर्बल होता है और इससे हानि भी बहुत कम होती है, यानी कि जिसकी तीव्रता तीन रिक्टर की है उसमें बहुत ही कम आपको जो हानि होती है। आपके जो गणित का पेपर होगा तो गणित के और संस्कृत के जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उनका वीडियो यहाँ पे आएगा और इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। टेस्ट वगैरह आप जो अपने ऐप के ऊपर फ्री दे सकते हैं, ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आप प्ले स्टोर पर सर्च करेंगे Shri Ram Classes तो आपको वहाँ पे मिल जाएगा। तो आप इसको ऐप को ज़रूर सर्च करना, उसको इंस्टॉल करके इसकी पीडीएफ वगैरह आपको वहाँ पे मिल जाएगी। तो मैथ्स में तो आपको बहुत ही शानदार वहाँ पे चीज़ें उपलब्ध करवाऊंगा, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके ऐप को डाउनलोड कर लेना। क्या हम चंद्रमा पर कोई ध्वनि सुन सकते हैं? तो ध्वनि को सुनने के लिए आपको जो किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता होती है, निर्वात में हम ध्वनि को नहीं सुन सकते हैं। तो क्योंकि चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है तो इसमें इसलिए हम जो चंद्रमा पर ध्वनि को नहीं सुन सकते हैं।
ये देखो समझा रखा है यहाँ पे, नहीं वहाँ पर हम चंद्रमा पर ध्वनि को नहीं सुन सकते क्योंकि ध्वनि के संचरण के लिए किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता होती है और चंद्रमा पर कोई भी वायुमंडल उपस्थित नहीं है, इसलिए हमें चंद्रमा पर कोई भी ध्वनि सुनाई नहीं देती। अच्छा, चंद्रमा किसका जो प्राकृतिक उपग्रह है, आप कमेंट करके बताना चंद्रमा जो किसका प्राकृतिक उपग्रह के रूप में जाना जाता है। अगला प्रश्न आपके स्पष्ट करना है कि उर्वरक जो है खाद से किस प्रकार भिन्न है, यानी कि आपको अंतर लिखना है इन दोनों में कि उर्वरक और खाद है जो किस प्रकार से अलग अलग है, आपको इनके अंतर के बारे में बताना है। तो एक तरफ हम उर्वरक लिखेंगे, एक तरफ हम खाद लिखेंगे। उर्वरक क्या होता है? तो उर्वरक जिसको हम फर्टिलाइजर्स कहते हैं, ये रासायनिक पदार्थ होते हैं, अकार्बनिक लवण होते हैं, जबकि खाद जो होते हैं वो कार्बनिक पदार्थ होता है। इसके अलावा उर्वरक जो होते हैं इसका उत्पादक फैक्ट्री में होता है, उर्वरक जो बनता है वो फैक्ट्री में बनता है, जबकि खाद जो बनता है वो अपने खेतों में बनाई जाती हैं। और ये उर्वरक जो होते हैं वो मिट्टी को ह्यूमस प्राप्त नहीं करते हैं और खाद से जो मिट्टी को ह्यूमस प्रचुर मात्रा में मिलती हैं। ये कुछ अंतर है जो आपको याद कर लेना है। इसके अलावा उर्वरक में पादप जो पोषक तत्व है जैसे नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, प्रचुरता की इनकी जो मात्रा है वो उर्वरक में प्रचुरता में पाई जाती है, जबकि खाद में जो पोषक पादप पोषक है जैसे तुलनात्मक रूप से जो इनकी संख्या बिल्कुल कम होती है। तो ये आपको खाद और उर्वरक में प्रमुख अंतर लिख लेना है। निम्नलिखित को संक्षिप्त में टिप्पणी करनी है आपको, वर्णन करने का, एक तो पॉलिएस्टर पर और एक एक्रिलिक पर, इन दोनों का बारे में आपको बताना है। तो जो पॉलिएस्टर होता है, पॉलिएस्टर एक संश्लेषित रेशा है, यानी कि एक कृत्रिम रेशा है ये, और ये रेशा से बने कपड़ों में सिलवटें आसानी से नहीं पड़ती हैं और ये आसानी से धुल जाते हैं, अतः इनका उपयोग यह एक बहुत ही उपयोगी पदार्थ है। एक्रिलिक जो होता है ये अन्य प्रकार से संश्लेषित रेशे होते हैं, ये ऊन के जैसे दिखाई देते हैं। प्राकृतिक स्रोतों से प्राप्त ऊन काफ़ी महंगी होती हैं, किंतु एक्रिलिक से जो बनी वस्तु कपड़े होते हैं वो अपेक्षाकृत बहुत ही सस्ते होते हैं और ये अधिक टिकाऊ भी होते हैं। ये आपको पॉलिस्टर और एक्रिलिक के अंतर्गत आपको ये दोनों चीज़ें लिख लेनी है। ये सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आप स्टार लगा देना इसको, या एक बार दो बार देख लेना इसको। पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान संघ, जिसको पीसीआरए कहते हैं, एक तो आपको पीसीआरए का पूरा नाम पूछ सकते हैं। इस इनके द्वारा जो पेट्रोल और डीजल बचत के लिए कौन कौन से सुझाव दिए गए थे वो बताना है। तो पीसीआरए के बारे में आपको थोड़ा सा वर्णन कर देना है। तो पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान संघ के द्वारा कुछ सुझाव दिए गए थे, उसमें पहला यह था कि जहाँ तक संभव हो गाड़ी को एक समान और मध्यम गति से चलाना चाहिए। यातायात लाइटों और प्रतीक्षा करनी हो तो वहाँ पर जो गाड़ी के इंजन को बंद कर देना चाहिए और गाड़ी का नियमित रख रखाव सुनिश्चित करना चाहिए और टायरों में हवा का दबाव उचित रखना चाहिए।
अगला जो प्रश्न आपके नीचे लिखे गए वाक्यों की सत्यता की जांच करके सही निशान लगाना है। तो वह पुस्तक जिसमें संकटापन्न स्पीशीज का रिकॉर्ड रखा जाता है, येलो डाटा बुक नहीं कहते इसको, इसको रेड डाटा बुक कहा जाता है। ये येलो नहीं कहते, ये असत्य हो जाएगा। यहाँ पर रेड होता तो हम उसको सही कर देते हैं। तो रेड डाटा बुक में जो संकटापन्न स्पीशीज का रिकॉर्ड रखा जाता है। नष्ट किए गए वनों को पुनः स्थापित करना पुनर्वन वन रोपण कहलाता है, तो ये सही है। जो नष्ट करे गए वन है उनको पुनः स्थापित करने के लिए पुनर् वन रोपण कहलाता है। अगला प्रश्न कि वे जंतु जिनकी संख्या एक निश्चित स्तर से कम होती है संकटात्मक स्पीशीज कहलाती है, सही है ये तो। और वे जीव जिनकी पृथ्वी से अस्तित्व समाप्त हो चुके हैं विलुप्त जीव कहलाते हैं। तो जो विलुप्त हो चुके हैं, समाप्त हो चुके हैं, उनको विलुप्त कहेंगे, ये तीनों सही है। अगला प्रश्न है सजीवों की, सजीवों में कोशिका मूलभूत संरचनात्मक इकाई होती है, समझाना है। तो देखो ये एक प्रश्न आपके ये बन सकता है कि सजीवों की जो मूलभूत और संरचनात्मक इकाई है वो किसे कहा जाता है। तो आप क्या करेंगे, इसमें कोशिका करेंगे। कोशिका को सभी सजीवों की मूलभूत और संरचनात्मक इकाई कहा जाता है। तो जिस प्रकार से किसी भवन के निर्माण में ईंटों का आकार और एक प्रकार समान होता है, परंतु भवन की जो आकृति और डिजाइन होती है वो अलग अलग होती है, उसी तरह से सभी सजीवों में केवल कोशिकाओं के बने होते हैं, परंतु वे एक दूसरे से भिन्न होते हैं। और सभी सजीवों में का जो शरीर होता है वो कोशिकाओं से बना होता है, और इसी कारण जो कोशिका को संरचनात्मक इकाई कहा जाता है। यानी कि जो भवन होते हैं, ये सभी मकान बने होते हैं, इनकी ईंटों का आकार और ये तो समान होता है, लेकिन उनका जो भवन जो बनते हैं वो अलग अलग बनते हैं। इसी प्रकार से सभी जीवों में कोशिकाएं समान होती हैं, लेकिन उनकी जो आकृति वो अलग अलग होती है। तो सभी जीवों की जो शरीर निर्माण होता है वो कोशिका के द्वारा होता है, इस कारण कोशिका को संरचनात्मक इकाई कहा जाता है। अगला प्रश्न आपके, किसी वस्तु पर लगने वाले बल के दो लाभ और दो हानि आपको बतानी है। बल के द्वारा जो दो लाभ बताने और दो आपको हानियाँ बतानी है। देखो बल से कौन कौन से लाभ होते हैं, पहले लाभ देख लो। स्थिर वस्तु को गतिमान बनाया जा सकता है। पहला तो ये लाभ हो जाएगा कि जो वस्तु फिक्स है उसको हम चला सकते हैं। खिलौने को बल लगाकर हिलाया जा सकता है। गतिमान वस्तु की चाल को कम किया जा सकता है। बल लगाकर साइकिल की गति को कम किया जा सकता है। ये आपके दो लाभ हैं। हानि क्या क्या है, तो बल लगाने से हानियाँ, तो घर्षण बल के कारण वाहनों के पहिए घिस जाते हैं और ये टूट फूट जाते हैं। दूसरा है कि घर्षण बल से उष्मा उत्पन्न होती है जो हानिकारक होती है और तेज गति से चलती मशीनों में यह उष्मा उनकी कार्यक्षमता को भी कम कर देती है। तो ये दोनों आपको अच्छी प्रकार से देख लेना है, बल के लाभ और हानियाँ। ये जो क्वेश्चन ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट है। ये वर्णन करना है आपको घर्षण किस प्रकार से शत्रु और मित्र दोनों है। घर्षण जो होता है वो शत्रु और मित्र दोनों किस प्रकार से होते हैं, इसका आपको वर्णन करना है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, अच्छी प्रकार से इसको देख लेना।
तो घर्षण शत्रु कैसे वो देख लो। देखो घर्षण टूट फूट के लिए उत्तरदायी होता है, इसलिए शत्रु है। उष्मा के रूप में ऊर्जा खर्च होती है, मशीन की कार्यक्षमता को कम करता है और मशीनों के जो पुर्जे होते हैं उनमें संन्यास लगाने से काफ़ी जो मात्रा में धन भी खर्च होता है। तो ये इस कारण तो आपके हो जाएगा कि घर्षण जो होता है वो शत्रु होता है इन इन हानियों के कारण। अब लाभ कैसे है इसके घर्षण से? तो घर्षण के बिना चलना संभव नहीं है, क्योंकि इस दशा में हमारा पैर सतह पर केवल फिसलेगा, तो घर्षण के कारण ही हम चल पाते हैं। दूसरा है कि घर्षण के बिना दो वस्तुओं का चिपकना भी संभव नहीं है। गतिमान वस्तुओं में ब्रेक लगना, ब्रेक है जो घर्षण के बिना जो संभव नहीं है, ब्रेक जो लगता है वो घर्षण के कारण ही लगता है। ब्लैक बोर्ड और कागज़ पर जो हम लिखते हैं वो घर्षण के कारण ही लिख पाते हैं, बिना घर्षण के ब्लैक बोर्ड या फिर कागज़ पर लिखना संभव नहीं है। आप जिस कॉपी में लिखते हो वो घर्षण के कारण ही लिख पाते हो। मानव वाक चित्र का, वाक यंत्र का चित्र बनाकर आपको इसके कार्य को अपने शब्दों में व्याख्या करनी है। वाक यंत्र का मतलब होता है स्वर तंत्र। स्वर तंत्र जिस जो अपने गले में होता है इसको स्वर तंत्र कहलाता है। ये स्वर तंत्र का चित्र है और इसमें क्या होता है कि जब फेफड़े वायु को बलपूर्वक झिल्ली से बाहर निकालते हैं तो वाक तंतु कंपित होते हैं, जिससे कि ध्वनि उत्पन्न होती है और वाक तंतु से जुड़ी हुई मांसपेशियां तंतुओं को तना हुआ या फिर ढीला करके ढीला कर सकती हैं। और इससे क्या होता है कि वाक तंतु में जो तने हुए और पतले होते हैं वो वाक ध्वनि का उस वाक ध्वनि से भिन्न होती हैं। तो वाक जो तंतु होते हैं वो मोटे और ढीले होते हैं। एक प्रश्न आपके ये बन सकता है कि पृथ्वी की त्रिज्या, बृहस्पति की जो त्रिज्या है वो पृथ्वी की त्रिज्या से कितना गुना बड़ी है? तो ग्यारह गुना बड़ी है। अगला प्रश्न आपकी ये, फसल से क्या तात्पर्य है, मोटे तौर पर फसलों को कितने भागों में बांटा गया है समझाना है। तो फसल से एक तो परिभाषा लिखनी है, एक फसल का आपको प्रकार इसमें बताना है। सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि फसल होती क्या है। तो एक ही प्रकार के बीज जो है वो किसी पौधे होते हैं वो किसी एक स्थान पर है जो बड़े पैमाने पर उगाए जाते हैं उसको फसल कहा जाता है। जैसे आपने देखा होगा कई सारे जो गेहूं के पौधे एक साथ उगाए जाते हैं, मक्का के, चावल के, तो उनको फसल के रूप में जाना जाता है। फसलें विभिन्न प्रकार की होती हैं, जैसे अन्न, सब्जियां, फल। जिस मौसम में ये पौधे उगाए जाते हैं उसके आधार पर फसलों का वर्गीकरण किया जाता है। वैसे तो हमारे देश में जो अलग अलग प्रकार की फसलें उगाई जाती हैं, लेकिन मोटे तौर पर हम फसलों को दो भागों में बांटते हैं। एक तो खरीफ की फसल होती है और एक अपने रबी की फसल होती है। खरीफ की जो फसल होती है वो वर्षा ऋतु में बोई जाती है और जिसमें धान है, मक्का है, सोयाबीन है और मूंगफली, कपास, ये सभी आपकी खरीफ की फसलों के उदाहरण हैं। ये जुलाई जुलाई से जून जुलाई में बोई जाती है और सितंबर अक्टूबर में काट ली जाती हैं।
तो ये भारत में वर्षा ऋतु का सामान्य जो टाइम रहता है वो जून से सितंबर के बीच में होता है और ये सभी खरब खरीफ की फसलें इसी महीने में बोई जाती हैं। रबी की फसल जो होती हैं वो शीत ऋतु में उगाई जाने वाली फसलें होती हैं, जैसे गेहूं, चना, मटर, सरसों आदि जो शीत ऋतु में उगाई जाती हैं सभी रबी की फसलें होती हैं और ये सितंबर अक्टूबर में बोई जाती हैं और मार्च अप्रैल में काट ली जाती हैं। अभी जो फसलें कट रही वो रबी की फसलें हैं। अभी जो फसलें वो कौन सी हैं? रबी की फसलें। इस प्रकार से आप याद कर लेना। सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके ये है, इसको आप मिलान करके देख लेना। उपयोग बताना है। गोल्ड का उपयोग आभूषण में होता है, सोने का उपयोग आभूषण बनाने में, आयरन लोहे का उपयोग मशीनें बनाने में होता है और एल्यूमिनियम का उपयोग खाद्य सामग्री को लपेटने में किया जाता है। कार्बन का उपयोग ईंधन में होता है, जैसे एलपीजी, सीएनजी कार्बन है। कॉपर का उपयोग तार बनाने में और मरकरी का उपयोग जो किया जाता है वो थर्मामीटर बनाने में, तापमापी बनाने में किया जाता है। तापमापी या थर्मामीटर दोनों एक ही चीज़ है। अगला जो प्रश्न इस प्रकार है, आभासी प्रतिबिंब और वास्तविक प्रतिबिंब में आपको अंतर बताना है और सड़क पार करते समय हमें क्या करना चाहिए इसके बारे में आपको बताना है। देखो आभासी प्रतिबिंब क्या होता है, ये प्रतिबिंब सीधे बनते हैं, आभासी हमेशा सीधे बनते हैं, आभासी को पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते हैं। प्रकाश की जो किरणें परावर्तन या अपवर्तन के बाद में एक बिंदु पर मिलते हुए प्रतीत होती हैं, जबकि इसका उल्टा वास्तविक जो प्रतिबिंब होते हैं वो उल्टे बनते हैं, वास्तविक हमेशा उल्टे बनते हैं और इनको पर्दे पर ले सकते हैं। ये किरणें वास्तव में जो एक बिंदु पर मिलती हैं। सड़क पार करते समय सड़क पार करते समय हमें पहले दाएं देखना चाहिए, फिर बाएं देखना चाहिए और जेब्रा क्रॉसिंग पर से ही ये जो सड़क को पार करना चाहिए। अगला प्रश्न आपकी है कि वायु के संगठन क्या है, इसको आपको बताने कि वायु में कौन कौन सी जो गैसें होती हैं और गर्म जल भी एक प्रदूषक है, इसको स्पष्ट वर्णन करना है। तो वायु जो होती है उसमें अनेक प्रकार की गैसों का मिश्रण होता है, जिसमें अठहत्तर परसेंट होती है नाइट्रोजन, इक्कीस परसेंट ऑक्सीजन होती है, इसमें एक परसेंट में बाकी की गैसें होती है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड, जलकण, आर्गन, मीथेन, ओजोन, ये सभी गैसें उपस्थित होती हैं। तो ये आपकी पेपर था पूरा एक अति महत्वपूर्ण पेपर। आपके जो गणित के जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनका जो वीडियो आपको यहीं पे मिलेगा और पीडीएफ आपको जो हमारे ऐप के ऊपर मिल जाएंगी। ऐप को आप डाउनलोड कर लेना, ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो जल्दी मिलेंगे आपको अगले वीडियो में। आपको अपने आने वाले पेपर के लिए all the best, best of luck. आप अपना बेस्ट करेंगे और अपने दोस्तों के साथ में वीडियो को शेयर करना और ऐप को डाउनलोड कर लेना है।